हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyaan plus पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से कुछ बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से कई रिजल्ट्स के पेंडिंग में है, जैसे कि जूनियर असिस्टेंट 2019, जूनियर असिस्टेंट 2016, मंडी परिषद 2018। उसके अलावा अगर हम बात करें तो लोअर की 2016 की, लोअर पीसीएस में 2019, ये प्रमुख रिजल्ट्स पेंडिंग में हैं, जिसका कि परिणाम इनमें से ज़्यादातर परिणाम अंतिम परिणाम यूपी ट्रिपल एस सी आयोग को जारी करने हैं। ज़्यादातर परीक्षाओं के काफ़ी समय बीत गए हैं, लेकिन अभी तक परिणाम जारी नहीं हुए। उन सब में से एक बहुप्रतीक्षित रिजल्ट है जो कि मंडी परिषद का मई 2019 में परीक्षा हुई थी। ढाई साल से अधिक का समय बीत गया है, लेकिन अभी तक आयोग रिजल्ट नहीं दे पाया है। हालाँकि रिजल्ट आयोग तीन से चार महीने पहले ही दे देता, लेकिन इसमें कुछ विवादों के बीच में पत्राचार चल रहा था मंडी ही काउंसिल से। तो अब मंडी काउंसिल से जो पत्राचार है, यानी कि विवाद खत्म हो चुका है। विवाद ये था कि जो है पदों को घटाने का प्रस्ताव आया था। बीच में फिर एक पहला प्रस्ताव आया था जो कि पिछले साल ही आया था, जिसमें मंडी परिषद के हमने बताया भी था कि मंडी परिषद के पदों को घटाने का जो प्रस्ताव आया था। उसके बाद फिर इस साल फिर एक जो पत्राचार आया, उस पर फिर से नहीं घटाने का जो आया था। उसके बाद आयोग ने इस पर कई बार पत्राचार करके पूरी चीज़ें क्लियर की कि पद घटेंगे कि नहीं घटेंगे, अगर यदि घटेंगे तो कौन से पद घटेंगे। तो उसके बाद आयोग ने फाइनली जो मंडी काउंसिल है उसने ये कहा कि पद नहीं घटाए जाएंगे। तो अब आयोग जो है पद नहीं घटेगा, तो अब आयोग अपना काम इस पर शुरू कर दिया है। यानी कि रिजल्ट तो पहले से तैयार है, लेकिन इसमें कैटेगरी वाइज मेरिट जारी होगी। जैसे मंडी सुपरवाइजर का ग्रेड पे सबसे अच्छा है, तो मंडी परिषद के जो मंडी सुपरवाइजर के जो हैं मेरिट सबसे अधिक जाएगी। तो जो पोस्ट प्रीफरेंस में उसको पहले नंबर पे डाले होंगे उनको उस पर पहले ही सबसे पहले मिला मिलेगा रिजल्ट आपका। तो सबसे ज़्यादा कट ऑफ जो है यहाँ पे जाने की जो संभावना है मंडी सुपरवाइज़र की है। अगर हम उसके बाद बात करें मंडी सुपरवाइज़र के बाद, तो मंडी परिषद में मंडी इंस्पेक्टर की जो भर्ती थी जिसमें कि सबसे ज़्यादा पद थे, उसका जो है 100 कुछ पद थे, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे है सुपरवाइज़र के बाद सबसे ज़्यादा कट ऑफ इसी की जाएगी। उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे एक और है जिसका ग्रेड पे सबसे ज़्यादा स्टेनोग्राफर का, उसकी जो कट ऑफ है उसके बाद जाएगी। उसके बाद जो है जूनियर असिस्टेंट के पदों की कट ऑफ जाएगी। सबसे कम कट ऑफ जो है अकाउंट क्लर्क की जाएगी, क्योंकि उसमें स्पेशल योग्यता बीकॉम मांगा था। तो बीकॉम के अभ्यर्थी जितने होंगे अड़तालीस पदों के लिए उसमें से उन्हीं की कट ऑफ बनेगी। तो इस प्रकार से कट ऑफ जो है कैटेगरी कैटेगरी वाइज तो बनेगी ही, साइज साथ ही साथ सीट वाइज बनेगी कि इस अभ्यर्थी इस कैटेगरी के इस पोस्ट के लिए इतनी कट ऑफ गई है, इस पोस्ट के लिए इतनी गई है। तो सबसे ज़्यादा मंडी सुपरवाइज़र, उसके बाद मंडी इंस्पेक्टर के लिए, उसके बाद स्टोनो के लिए, उसके बाद जूनियर असिस्टेंट की और सबसे कम मेरिट जो है लेखा क्लर्क की जाएगी। तो इस प्रकार से ये जो है विभिन्न कट ऑफ इस प्रकार से रहेगी। अब हम बता दें तो मंडी परिषद में मंडी सुपरवाइजर की कट ऑफ जो है कुल मिला के रहने के जो आसार हैं, सुपरवाइजर की हम बात कर रहे हैं तो मंडी सुपरवाइजर की कट ऑफ 200 यहाँ पे 50 के आसपास रह सकती है, प्लस माइनस दो नंबर हो सकता है। उसके बाद मंडी सुपरवाइजर का है, फिर उसके बाद हम बात करें तो मंडी इंस्पेक्टर की बात करें तो मंडी इंस्पेक्टर की कट ऑफ 250 के आसपास 250 के आसपास जा सकती है। वहीं पे अगर हम बात करें तो मंडी इंस्पेक्टर की हो गई तो मंडी, उसके बाद हम बात करें तो स्टेनोग्राफर की, तो स्टेनोग्राफर की कट ऑफ जो है 245, जूनियर असिस्टेंट की कट ऑफ भी इसी के आसपास रह सकती है 245 के आसपास। अकाउंट क्लर्क की बात करें तो इसकी कट ऑफ जो है 240 के आसपास जा सकती है। तो ये है विभिन्न कैटेगरीज में विभिन्न पदों की कट ऑफ मंडी परिषद से। रिजल्ट की बात करें तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इस पर तेज़ी से काम कर रहा है और उम्मीद है कि आपका रिजल्ट अगले सप्ताह तक UPSSSC की वेबसाइट पे निश्चित तौर पे देखने को मिल जाएगा। तो ये रही रिजल्ट से संबंधित बड़ी अपडेट। मंडी परिषद से संबंधित जितनी अपडेट हमको मिली थी उसमें हम आपको सारी जानकारी दे दी हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत।